हेलो इस्टूडेंट, आए मारकेजा प्रों महात्मागंधी सिक्षन संस्थाल आज हम इस विडियो में क्लास टेंड के लिए सब्जेक्ट मैथमेटिक्स का रियल लंबर्स और ये आज पार्ट 3 है जिसमें आज हम आरे सागवाल के exercise 1B का कुछ language problem है जो NCRD में नहीं दिया है उस questions को आज हम discuss करते हैं अभी तक में हम part 1 और part 2 में NCRD का exercise 1.1 और 1.2 को discuss करते हैं लेकिन कुछ questions आज से हैं जो की reference में दिया रहता है बस NCRD में नहीं है लेकिन वो questions exam में पूछ जाते हैं तो चलते हैं हम question number 8 से question number 24 तक इतने questions है जो NCRD से लग है उसको हम पहले part 3 के माधियम से आपको बताते हैं तो अब इसमें question देता है कि find the greatest number जैसे कि example लेलवा question number 8 और 8 में दिया है कि find the largest number which divides 438 and 606 living remainder 6 in each case यह question है मतलब यह हुआ कि कोन बराते बरा नंबर है जिस बराते बरा नंबर को अगर हम जिस बराते बरा नंबर से 438 और 606 को divide करेंगे तो दोनों में 6 remainder बचेगा clear तो आप दिखें कि आप जैसे पिछले वीडियो में भी और पाइले से भी आप जानते हैं कि STF जिसका full form होता highest common factor और LCM list common multiples तो बराते बरा नंबर हमको पता करना है जिस नंबर से इस दोनों को divide करना है इसमिस diviser की बात हो रही है इसलिए जब किसी भी questions में diviser में अगर largest number होगा तो आप उतमे STF निकालोगे पहले यह पता करना है ठीक है अगर remainder 6 दिया है in each case में तो आप पहले क्या करोगे एक बात और मैं आपको बता रहा हूं कि मैं इसको बना नहीं रहा बस आपको मैं समझा रहा हूं आप खुद बनाओगे इसको अगर 6 remainder in each case है तो आप इस में से 6 को minus कर दो 438 में से कितने बचेंगे 432 clear और 606 में से भी 6 को minus कर दो तो यह 600 यह दो नंबर आपके पास आगे हैं उसका फिर आप stf निकाल दो कि मतला आप हम 432 और 600 का stf निकाल देंगे और इस दोनों का जो stf आएगा वह ही रिक्वाइट largest number हो जाएगा clear अब इसी में question 9 देजिए अगर मान लीजिए आप 9 इसी में हम समझते हैं आप देगा कि फिर बराते बरा नमबर निकालना largest number निकालना जिस largest number से इस दोनों को डिवाइड करते हैं तो रिमेंडर 6 और 8 रिस्पेक्टिवली दे लिए अब कुस्चन समय अंसर समझो कि पहले एक रिमेंडर था इन इस केस में था अब दो नमबर है दो रिमेंडर है रिस्पेक्टिवली लिखा हुआ है तो सिंपल है इसमें से आप क्या किए 6 को माइनस कर लो दूसरे नमबर में से 6 नहीं 8 को माइनस कर लेंगे तो अब यह फाइव हंद्रेड अब 10 जो है वो लिख्ट नमबर पर दे दिया और LCM का फूल फॉर्म क्या होता है लिख्ट कॉमन मल्टिपल अब दी आया कोस्टिन 10 में find the list number which when divided by 35, 36 and 91 मतलब कोई छोटा से छोटा नमबर है जिस नमबर को आप जब इस चीनों से क्या दिवाइड करते हो तो remainder जो है 3 है in each case में आएगा मतलब आपको जो है dividend पता करना है dividend या तो diviser के बराबर होना चाहिए या बरा होना चाहिए generally normally जब मालीजे इस से हमको divide करना है तो चीज और वो list number है तो इस तीनों से बरा होगा जब बरा होगा रहा इसे भी list number दिया तो आप इसमें क्या करो पार इस तीनों का आप LCM निकाल जो पिज़े अब इस तीनों का जो LCM आएगा उसमें remainder कितना दिया है 7 तो जो LCM आएगा उसमें हम 7 को क्या करेंगे प्लस कर देंगे तो रिक्वाइड लिस्ट नंबर आ जाएगा क्लिया अब चलते हैं कुस्टे नंबर 11 है अब कुस्टे नंबर 11 में है कि find the smallest number which when divided by है अभी एक ही remainder था लेकिन अगर देता कि इसी questions में माल लो आप देता क्या कि remainder 5 बच्रा 7 बच्रा और 8 बच्रा है अभी आ पहले given number का LCM निकालके वो एक remainder को जोड़ी अब अगर तीन remainder दे दिया तो तीनों को तो नहीं बारी बारी इससे जोड़ेंगे तो क्या किजिएगा पहले इस 35 में से 5 को क्या करोगे माइनस कर लो कितना बच्चा माल लो 30 36 में से 7 को माइनस कर लो कितना बच्चा 29 91 में से अ हम पहले remainder घटा देंगे और फिर तीनों का फिर क्या करेंगे हम LCM निकाल देंगे तो आंसर आजाएगा क्लिया अब चलते हैं तो यह आप इस तरह से 10 और 11 बनाते हैं तो यह मैं 10 में एक remainder था एक में क्या था कि आप LCM निकालके given remainder 0 दो लेकिन 11 में क्या 2 है या कभी 3 remainder दे तो पहले आप remainder को पहले माइनस कर लोगे और माइनस करने के बाद जो difference आएगा उडिफरेंस नंबर का आप LCM निकालके ठीक है अब चलिए question number 12 में दिया है to find the smallest number which when increased by 70 मतलब कौन छोटा से छोटा नंबर है जिस नंबर को अगर हम 17 बरहा दें तब जाके वो 468 और 520 से क्या divisible हो जाएगा आप increase कर दो 17 जब बरहाते हो इसका मतलब तब होता है इसका मतलब 17 हम नहीं बरहा रहे हैं तो फिर वो कुछ ना कुछ remainder तो देगा 17 बरहाने के बाद divide होता है तो आप क्या करेंगे यह आपके पास जो number धिया है इसमे 468 468 और 520 आप इस कोई नंबर है उस नंबर में जब आप इस दोनों से डिवाइड करते हो और उसको जब 17 बरहा देते हो उस नंबर को एड कर देते हो 17 तब जाके डिवाइड होता है तो आप पहले इस दोनों का क्या किजिए लसीम निकाल लीजिए जो लसीम आएगा जिसको आपने बहाया था उस लसीम देते 17 क्या करेंगे घटा दोगे अगर आता कि 17 डिकरीज करना है तो यह 17 क्या करते जो देते हिए लिए होता क्या ना कि हम तो मना लेते हैं इंक्रीज व्लोर रट लेते हैं या आप देख लोगे एकजाम में देदेगा डिकृइज और आपका होगी कुश्चन गल्सी है तो वह नहीं बताना है अगर डिकृइज है तो यह माईनस नहींआ है प्लस करना है कि लिए से डिवाइड हो जाए मतलब 4 डिजिट का कौन ऐसा नमबर है बड़ा से बड़ा नमबर जिसमें 15 से भी डिवाइड हो जाए 24 से भी हो जाए और 36 से भी हो जाए हैं अब इसमें क्या दिया है कि अब इसमें तो पहले फोर डिजिट का लाइस नमबर लिख लो यह हमने लिख के रख लिया और यह इससे कराए कि अब यह चार डिजिट का सबसे बरा से बरा मतलब यह नहीं यह होता है चार डिजिट का बड़ा नमबर करेंगे पहले 1524 436 का क्या करेंगे LCM निकाल लेंगे ठीक है अब LCM जब निकालेंगे तो मानलो LCM 360 आया सपोज करो आएगा ही 360 अब 360 से आप क्या करोगे आप 9999 को divide कर देना ठीक divide करने के बाद इहां कुछ ना कुछ remainder बचेगा मानलो remainder 12 बचा 18 बचा जो भी remainder बचेगा मानले थे हैं 12 बचा लेट तो यह अगर यह 12 remainder बचा तो इसमें से आप क्या कीजिएगा 12 माइनस कर देना 12 माइनस करने के बाद जो यहां difference आएगा यहीं चार्ड डिट का सबसे बड़ा नंबर होगा जितमें इस तीनों से क्या कंप्रिटली डिव्यबल होगा जाएगा क्लिए अब चलिए कुस्चन नंबर 14 है 15 है और 16 है अब एक सेमिनार हुआ कुस्चन नंबर 14 में कर रहा है कि एक सेमिनार हुआ जिस सेमिनार में जो न हिंदी के इंगलीस के और मैथमेटिक के पार्डिसिपेंट्स थे अब यहां दो हिंदी है इंगलीस है और मैथ का पार्डिसिपेंट्स है सेमिनार में लेगा जहां हिंदी में सब कोई किजे कि 60 पार्डिसिपेंट्स है इंगलीस में अग्याइट प्रूम की जरूरत परेगी ताकि फारे रूम में नंबर आप पार्टिसिपेंट्स क्या बराबर बराबर हो जाए तो आप क्या करो इस तीनों का पहले क्या करेंगे सब्सक्राइब निकाल देना एक फ्रैक्टर होगा ही ना उसको फिर बाड़ देंगे उसको मिक्स करके तीनों में बराबर बराबर हो जागा क्लियर तिर उसी को स्टमें कर रहा है और तो फाइंड इसमें और कुछ पताने करना है अगर माल यह देगा कि कितने हैं टोटल कितने पाजिस्टिपन्ट थे तो आप जो स्टीस आएगा उसको इसके डिवाइन कर देना इस ते तो आपको निकल जाएगा कितना है ठीक है अब चलिए कोस्टन नमबर फिफ्टीन है ज्यम जो एक 42 मीटर का है एक 49 मीटर का है और 63 मीटर का है उसको हम चाहते हैं कि सेम लेंथ का बराबर बराबर तुकरा बनाएं तो सबसे ग्रेटेस्ट लेंथ क्या होना चाहिए और कितने प्लैंक बनेंगे इसमें नमबर फिलेंग भी निकलना है और एक प्लैंक का सबसे बरा ल कर दो तो मानलों स्प्रेवर्ण आ गया तो हम कहेंगे जो प्लैंग बनेगा उसका ग्रेटेफ्ट लेंग्स मैक्सिमम लेंग साथ मीटर होना चाहिए अब कितने प्लैंग बना इसको साथ से डिवैड करोगे तो साथ चके भी आलिश्व प्लैंग यहां तयार हो जाएगा इस इसको साथ के डिवाड करोगे तो साथ नमें सीर साथ तीनों को जोर दो तो शाथ तीर आउना बाइस यहां प्लैंग तो आप इस रस्ति इसको बना सक्टेए फिर इसी तरह से आप किसी भी कोस्च्छन में ग्रेटर्ट अगर देगा तो आप उसका स्टिय निकाल दोगे इ कोस्चन नमबर पहले अब हम तो आप इस तरह से इसका 20 तक बना सकते तो जिसमें 19 कुछ अलग को चला है तो फिर हम पहले आप 19 को समझेंगे अगर 19 समझ लेंगे तो कॉस्चन 20 तक आपका किलियर हो जाएंगे तो यह पहले कॉस्चन 19 को समझते हैं तो 19 में दिया है कि find the least number of square tiles required to pave the ceiling of a room 15 meter 17 cm long मतलब उसका लेंथ जो है वो 15 मीटर 17 cm है और ब्रीथ जो है वो दिया है आपको 9 मीटर 2 cm है तो ceiling में मान लो हम tiles लगाएंगे सपोल करो तो उसमें जो आप tiles लगा रहे हो उस tiles का सेफ स्कॉर सेफ का है करें कितने tiles लगेंगे तो हम पहले क्या करेंगे पहले इसका area निकाल लेते हैं जहां हम tiles लगा रहे है है उसका area निकाल लेते हैं और जो tiles लगा रहे है स्कॉर सेफ का उसका age निकालना होगा कि कितना side है तो आप सबसे पहले इसको cm में change कर लो 15 m 17 cm का मतलब 1517 cm हो जाए ला ठीज और 9 m 2 cm का मतलब 902 cm हो जाए है अब हम कि इस दोनों का क्या करेंगे SCF निकाल लेंगे मालीजिए SCF 63 cm आगे लेट कर लिया मैंगे तो अब आपको जो tiles लगा रहे है square shape का उसका each age कितना है 63 cm अब number of tiles जब लगाएंगे अब tiles कहां लगा रहे हूं सिलिंग में सिलिंग रेक्टेंगल सिर्फ का है आपके तो एरिया आप सिलिंग बट्टा एरिया आफ स्क्वाइर टाइल यह लिग लेंगे थी इसका लेंग्ट कितना है 15 17 cm ब्रीज कितना है 902 cm और जो अप्टाइल लगा रहे हूं स्क्वाइर सेथ का उसका स्टाइड कितना है 63 cm इंटू 63 cm इसको सॉल्व कर लेंगे ना सॉल्व करके जो आएगा वहीं नमबर आफ स्क्वाइर टाइस के लिए अब चलते हैं अब कुछिन नमबर 21 है 22 है 23 यह स्टेम कंसिब पर है अब जीते कोई इलेक्टिक डिवाइस है वह पाहला एक बीप होता है विपिंग स्टाउंड होता है तो पाहला बीप जो है वो 60 seconds के बाद होता है फिर उसके बासर सकेंड के बाद होता है अब करा कि अगला कब हो गा जब पाहला साट सेटन बैद होगा तो फिर अग्ला जो होगा फृसकेंद से पहले की बाद होगा पारोगा जब बात की बात पूऑ अब अगला यहागा चल बाद में नखितारा फिर अगला कि हम घर से तत बजे चले या आठ बजे सुबह में चले अब आठ बजे सुबह में चले तो चलने के बाद जो है ना आठ बजे के दस मिनट के पाहला रेट लाइट जला उसका फिर पारा मिनट के बाद जला चौदा मिनट के बाद जला तो कितुने बजे अगला लाइट जले तो हमने इसका एल्सियम निकल दिया, तो मानलो इसका एल्सियम बादतर मिनट मेरा, सपोज, लेट कर लिए, बादतर मिनट को आप आबर और सेकेंड में चेंज कर दिया, तो बादतर मिनट का मतलब क्या हो गिया, पाथ मिनट का मतलब एक मिनट, तो रिवान आबर, बारा मिन इसका मत्ताव नौ बज़ के बारा मिद्ट पर वो जलेगा किसी में और सकेंड पर आता पांच चेंड तो आप इसको देखो के तो आपको आरे सागवाल का जो है लेंग्वेज प्रवब्रेंश बन जाएगा फिलम अगले वीडियो में और कोश्चन्स लेके आएंगे तो पॉटन चिप्टर है तो फिल थैंक यू